नमस्कार। आज जो हमारी बातचीत है वो राजेन्द्र बोरा त्रिभुवन गिरि महाराज, आपसे जो हमारी बातचीत का विषय है कि आपने लोक से कागज़, कागज़ से मंच और मंच से सेल्यूलाइट तक की आपकी जो यात्रा अनवरत जारी है, उसके बारे में सबसे पहले तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगा कि आपने जो लेखन का कार्य है वो कब से प्रारंभ किया?
लेखन का कार्य हम जब कक्षा छः या सात में पढ़ा करते थे तो हमारे गुरु चारुचंद्र पांडे जी स्वर्गीय, उनसे प्रेरणा लेकर के हमने लेखन शुरू किया। एक बार लखनऊ से बंशीधर पाठक जिज्ञासु यहाँ अल्मोड़ा आए थे। उनके आग्रह पर मैं चा, उनके चारुचंद्र पांडे जी के पास गया था। एक कविता का वहाँ उन्होंने रिकॉर्डिंग किया था जो चाइना के अगेंस्ट थी, वो वार का टाइम था, चाइना से हम लोग हिंदुस्तान का युद्ध हुआ था। वहाँ से लेखन की शुरुआत हुई। और वैसे भी मैं ग्रामीण क्षेत्रों में रहता हूँ और ग्रामीण क्षेत्र में ज़्यादातर मेरा सामना जो है प्रकृति से होता है और वो भी एक प्रेरणा, वो बहुत बड़ी प्रेरणा है। प्रकृति एक जो है बहुत बड़ी प्रेरणा देती है लिखने की, या किसी को कवि या लेखक बनाने के लिए प्रकृति का बहुत बड़ा एक बहुत बड़ा साधन है वो, और वहीं से मुझे ये प्रेरणा मिली है।
निश्चित तौर पर प्रकृति जो है वो सबसे बड़ी पाठशाला हम कह सकते हैं कि प्रकृति के चित्रण को किस तरह से एक लेखक, रचनाकार अपनी रचना धर्मिता में उसका समावेश करता है। तो सबसे पहले आपने कविताओं से प्रारंभ किया होगा, तो उसके बारे में बताइएगा कि कविता लेखन कहाँ से।
ये वो दौर था साहब जब लोग पहाड़ से भाग रहे थे, पहाड़ छोड़ रहे थे, गांव खाली हो रहे थे, बंजर पड़ रहे थे। तो एक ख्याल सा आता था जब हम गांव जाते थे आते थे तो तमाम मकानों की हालत देख करके और मकानों के आंगनों में बूढ़े और जवान न दिखाई देना, बूढ़ों का दिखाई देना और जवानों का न दिखाई देना एक बहुत बड़ी प्रेरणा बना और वहीं से कविता की शुरुआत हुई।
अच्छा, जो बाज कुड़ी पहरू आ, कहते हैं वो काफ़ी चर्चित रही।
हाँ हाँ, बांचकुड़ी पहरू से ही कविता को मान लिया जाए, वहीं से श्री गणेश हुआ।
तो जी।
तो वो जिस जिसमें हमने तमाम पहाड़ों की जो दुर्दशा इस समय दिखाई दे रही है, मकान गांव के गांव खाली पड़े हैं, मकान के मकान जो हैं बंजर हैं, उनकी छतें जो हैं गिर गई हैं, दरवाजे खिड़कियां टूट गए हैं, उनमें रहने वाला कोई नहीं है, खेती चौपट है। तो वो बड़ा एक मन में एक वेदना जो है जगाता था।
हम्म।
तो और उसी को आधार लेकर के लिखना शुरू किया।
और एक वो तो जिसे आप कह रहे हैं चर्चा का विषय रहा, ऐसा तो ये आप लोगों का कहना है, लेकिन मेरे लिए एक साधारण सी बात थी कि मैंने एक ज़मीनी हकीकत जो थी उसको लिपिबद्ध करना शुरू, लिपिबद्ध।
हाँ हाँ। हाँ। लिपिबद्ध किया। और कहा भी गया कि तुम्हारे शहर में आए तो गांव से भी गए, मकान की आस में पेड़ों की छाँव से भी गए।
छाँव से भी गए, यही स्थिति रही।
<laughs> तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है। और गांव की गेहुआनी सुगंध, चावलों की दूधिया खुशबू, धरती की छाती में लिखे मिट्टी के गीत सब बिक गए हैं आज। और गांव के गांव बाखली की बाखली खाली हो गई हैं। तो देख के एक वीरानी का अनुभव होता है। यद्यपि पलायन अब भी जारी है और कोई कमी नहीं आई उस पर। तो बांझकुड़ी के पहरू के बाद जो आपने फिर अन्य जो यहाँ की जो विधाएं हैं और विधाएं जिन पे नाट्य रूपांतरण हुआ है, जो यहाँ के अनेक जो जैसे भाना गंगनाथ पे हुआ है,
ये जितनी भी लोक गाथाएं हमारे कुमाऊं में प्रचलित हैं, यानी जो खासकर फ्रंट लाइन की हैं, जिनको ज़्यादा महत्व दिया जाता है, गंगानाथ हैं, गोलू हैं, हरुहित हैं, कल्याण बिष्ट हैं, भक्त पूरनमल हैं, इन विषयों पर इन गाथाओं को नाटक का स्वरूप दिया गया और उन पर नाटक लोगों ने खेले हैं। तो एक उससे एक जो चीज़ें सामने आती है कि हमारी लोक गाथाओं को जो लोग भूल दे रहे हैं या भूल ही जा रही हैं या ज़्यादा उनको अब उनका स्थान नहीं रह गया समाज के बीच में, जागर लगने कम हो गए हैं, तो वो जीवित रखने का एक मेरा प्रयास था कि इस बहाने ये कुछ चीज़ें जो हैं आगे के लिए रखी जा सकती हैं। और इसी प्रयास में मैंने लगभग एक दर्जन नाटक लिखे हैं जो केवल लोक गाथाओं पर आधारित हैं।
बातचीत के क्रम में मैं आपसे कह रहा था कि लोक गाथाओं का जो मंचन हुआ है उससे आप संतुष्ट हैं?
हाँ, संतुष्टि तो है, लेकिन जो उसके करने वाले उसको पात्र हैं, जो लोग उसको प्ले करते हैं, जो लोग ये तमाम इन चीज़ों का आयोजन करते हैं, उन लोगों के बीच में एक कठिनाई आती है कि वो साधनहीन लोग होते हैं और तमाम चीज़ों को जिनको हम चाहते हैं कि ये आ, समाज के बीच में जाएं, वो जाने से रह जाती हैं। कि टीमें जो हैं वो स्वयंजीवी हैं और उनके लिए कठिनाइयाँ होती हैं, स्थान नहीं मिलता है उनको करने के लिए। रामनगर में एक पर्वतीय सांस्कृतिक मंच है, वो इनका आयोजन करता है।
हाँ, संस्था जी।
तो वहीं के आयोजन के लिए मैंने ये सब इनकी मांग पर एक ये हिमालयन लोक कला केंद्र है या ये संस्कार ग्रुप है, इनकी मांग पर मैंने अधिकांश नाटक लिखे और जो काम मैं आज भी कर ही रहा हूँ चाहता हूँ कि इसी बहाने कुछ हमारी संपदा जो है ये ये बची रहे, अक्षुण्ण रहे, ऐसा मेरा कुछ ध्यान जाता है इस चीज़।
अच्छा, एक एनआरआई जो पहाड़ के ही हैं, संभवतः मेरी जानकारी में उनका नाम ललित मोहन जोशी, हाँ, तो उन्होंने आपसे संपर्क किया और जो केंद्रित विषय रहा बांझकुड़ी पहरू और उसके जो उसके जो समकालीन जो और कुमाऊनी के जो रचनाकार रहे हैं गौरदा, गुमानी, और तो इनकी कविताओं पर उन्होंने कुछ कार्य किया और केंद्र पर आपके बांझकुड़ी पहरू को रखा उन्होंने, तो उस पर आपके अनुभव बताइएगा।
ललित मोहन जोशी जी हाँ। एक दिन अचानक एक फ़ोन मुझे मिलता है लंदन से। वो कहते हैं कि मैं आपसे बात कर सकता हूँ। मैंने कहा क्यों नहीं कर सकते हैं साहब? तो कहने लगे मैं आपसे बात करूँगा शाम को चार पाँच बजे के टाइम पर आपको फ्री होंगे। तो मैंने कहा मैं बिल्कुल फ्री हूँ, जब आप चाहें करें। उन्होंने कहा ठीक है, मैं आपसे चार और पाँच बजे के बीच में बात करूँगा। मैंने कहा ओके। तो शाम को उन्होंने कहा मैंने आपकी एक किताब बांसकुड़ी पहरू पढ़ी है, आप आपका क्या विचार है कि मैं इसको एक छोटा सा इस पर डॉक्यूमेंट्री तैयार करूँ। तो मुझे भी बड़ी खुशी सी हुई। मैंने कहा चलिए ये ठीक है, जो मैं सहायता मैं कर सकूँगा करूँगा। तो इस इन बातों के बाद कुछ दिनों बाद उनका फ़ोन आया कि हम मैं अपनी टीम के साथ अल्मोड़ा की ओर आ रहा हूँ और ये चाहूँगा कि आप ये जो इसकी कविताएं हैं उन कविताओं का वाचन करेंगे। तो मैंने कहा ठीक है, इसका वाचन मैं कर दूँगा। वो आए, उन्होंने फिर औरों के नाम पूछे, उन्होंने कहा यहाँ के और कवियों के बारे में बताइए। तो हमारे तो आदि कवि गुमानी हैं, कुमाऊनी के हम उनको आदि कवि मानते हैं। गुमानी हो गए, गौरदा हो गए, हमारे मेरे अपने गुरुजी जो हैं चारुचंद पांडे जी स्वर्गीय, वो हो गए, श्यामाचरण दत्त पंत जी हो गए, तो लोग सभी स्वर्गीय हैं। तो इनको भी बीच में हम शामिल करेंगे। तो उन्होंने इन सब चीज़ों को लेकर के बांझकुड़ी पहरू को केंद्र में रखकर एक डॉक्यूमेंट्री का निर्माण किया और उन तमाम गांवों की हमने यात्रा की जहां मकान टूट चुके हैं, उनमें रहने वाला कोई नहीं है, उनमें छतें नहीं हैं, उनके दरवाजे नहीं हैं, उनकी खिड़कियां नहीं हैं, खेत तमाम जितने खेत हैं सारे के सारे बंजर पड़े हुए हैं। तो वो शायद उनसे इस इन सब चीज़ों को देख करके आ, उनका जो मन था उस डॉक्यूमेंट के लिए और पक्का हो गया और वो फिर अपनी टीम के लेकर के हम लोग गांव-गांव भ्रमण किए। यहीं एक सबसे माकूल तत्कालीन कहने चाहिए पंत लोगों का एक गांव है, यहाँ से 30 किलोमीटर दूर, अघार उसका नाम है। तो वहाँ के मकानों को आप देखेंगे तो आप देखते ही रह जाएंगे कि इतने बड़े मकान को छोड़ना कैसे लगा होगा उन लोगों को। उन मकानों को छोड़ के चले गए। और दुर्भाग्य देखिए कि उस गांव में कुल मिलाकर के मकानों की संख्या दस, और आदमी एक नहीं, दस के दस के मकानों की छतें यूँ, उनमें दरवाजे नहीं, उनमें खिड़कियाँ नहीं, तमाम ये बिच्छू घास के भूड़ पड़े हैं, किसी में पेड़ लगे हैं, कहीं नागफेनी पैदा हो रही है, लगी हुई है। तो ये बांसकुड़ी पहरू लिखते समय भी ये चीज़ें जब हम मार्ग में जाया करते थे, गांव से आया जाया करते थे, तो हमें दिखाई देता था। और इस बार जब उन्होंने वहाँ से इस ढंग का एक कार्यक्रम में बना के दिया तो बड़ी खुशी हुई और मैं भी जितनी मतलब यानी मेरी सामर्थ्य थी उस सामर्थ्य के साथ मैंने उन लोगों के साथ काम किया।
आपकी जो रचना धर्मिता में वो तो खैर लंबी एक श्रृंखला है। मैं ये कहना चाहूँगा कि जो हुक्का क्लब से भी आपका जुड़ाव पिछले पचास वर्षों से रहा है और यहाँ की जो कुमाऊनी रामलीला में जो कुछ आपने नए प्रयोग किए, जैसे कबंध उद्धार और नारद मोह, कुछ अनेक ऐसे प्रसंग हैं, तो वो भी आपने प्रयोग के तौर पर मंचित किए हैं, हाँ, तो उनके बारे में बताने का कष्ट करें।
शामिल किए। फिर वो ऐसा है, इसके लिए भी ये कहना पड़ेगा कि हमारी रामलीला में जैसा अमूमन देखने में आता है, हमने देखा है रामलीला हम कई बार बाहर गए हैं, तो जोकर का जो रोल है वो नहीं होता। जब जोकर का रोल नहीं होता है तो फिर रामलीला में स्मूथली रामलीला को चलना है तो रामलीला डेढ़ घंटे के अंदर ख़त्म हो जाए तो लोग कहते थे कि देखो इन्होंने तो डेढ़ घंटे में रामलीला ख़त्म कर दी। अच्छा, तो हमने सोचा कि इसको कैसे इसमें वो प्रसंग डाले जाएं, तो हमने प्रारंभ से ही नारद मोह है, महामाया जन्म है और कबंध उद्धार है, मायावी दुंदुभी एक प्रसंग आता है रामलीला में, वो है। तो इस प्रकार से हमने कई छोटे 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 प्रसंगों को दिन के हिसाब से, जिस दिन जो पढ़ता हो, जिस दिन की लीला में जो प्रसंग फिट बैठता था, उसके हिसाब से हमने नए प्रसंगों की रचना की और लोगों ने उनको बड़ा सराहा और वो लगातार अब तक चल रहे हैं। और हमने ये ये हमारा रामलीला का बयालीसवां वर्ष है इस मंच पर, सामने मंच पर। तो यही एक बात रही कि जो परंपरा को ठेस पहुंचाती हैं जो चीज़ें, उनको दरकिनार कर दिया जाए, उनको किनारे किया जाए और कुछ नई चीज़ें उसमें शामिल की जाएं ताकि हम लोग उसका जो प्रदर्शन है उसको और सुंदर बना सकें और आकर्षक बना सकें और लोगों में वो एक जागरूकता आए।
एक जागरूकता है जी। त्रिभुवन गिरी जी, मैं आपको उस ओर ले चलता हूँ। आपका कला के प्रति बेहद रुझान भी रहा है। आपने जो मेकअप का भी कार्य करते हैं आप, और जो ख़ास तौर से अल्मोड़ा की रामलीला में जो पुतलों का निर्माण होता है उसमें आपका बहुत ज़बरदस्त काम रहा है और कला के प्रति तो आपका समर्पण है ही, तो इन सब के बारे में बताने का कष्ट करें।
अल्मोड़े में पुतलों का निर्माण जो है, मैं समझता हूँ 1936 में पहला को एक फ़ोटोग्राफ मिला था हम लोगों को, जिसमें रावण बनाया गया था। जब से हमने इस संस्था में रामलीला शुरू की, आज ये हमारी बयालीसवीं रामलीला है, तो एक जिज्ञासा तो थी हमारे में कि जब रामलीला करते हैं तो एक पुतला भी इसमें निर्माण किया जाए। यानी हम उससे पहले भी हम पुतले बनाए थे, रावण का पुतला भी बनाया था हमने, या दुर्गा या जिसमें ये दुर्गा महोत्सव होता है उसमें दुर्गा की प्रतिमाओं को बनाया करते थे।
हम्म, उनकी प्रतिमाओं का।
तो यहाँ आकर के ये हुआ कि फिर हम भी एक पुतला यहाँ तैयार करें। तो हमने लगातार आज ये अड़तीसवां चालीसवां वर्ष है, हम ताड़िका का एक पुतला बनाते हैं और कुछ प्रयास करते हैं कि वो भारी न हो, पर्यावरण की दृष्टि से धुआँ फैलाने वाला या
हाँ, प्लास्टिक का उपयोग प्रयोग ना होता हो।
उपयोग न, न हो, ऐसी चीज़ें। तो हमने धीरे धीरे इन चीज़ों को कम करके हमने बाद में पहले तार से बनाना शुरू किया। अब हम केवल बांस की पट्टियों पर पट्टे की सहायता से इन पुतलों का निर्माण कर लेते हैं। हमने इसके निर्माण की प्रक्रिया को भी बहुत सरल बनाया। पहले आप जो पुआल पुआल घास होती है धान की, उससे बहुत भारी भारी कुंटलों वजन के पुतले बनते थे, जिनको जलाने में आफत आती थी, दो दो दिन तक पुतले जलते रहते थे। तो हमें वो लगा कि यार इसको तो इसमें कुछ थोड़ा बहुत जो है संशोधन किया जाना चाहिए। तो पहली बार हमने अपना यही कार्यशाला में सामने से तार की मदद से एक पुतले का निर्माण किया। हमारा ये प्रयोग सफल रहा, दूसरे साल किया वो सफल रहा। तो चौथे पाँचवें छठे साल से हम देख रहे हैं कि आज शहर में एक दो पुतलों को छोड़ करके बाकी सारे पुतले वो तार, पट्ठे और बांस के खपच्चियों से ही तैयार होते हैं। ये नहीं कि जिस तरह से प्लेन्स में वो लंबे चौड़े खड़े कर दिए जाते हैं, बिल्कुल जीवंत पुतले बनते हैं, जीवंत बनते हैं वो पुतले।
हम्म, हाँ, जीवंत बात है।
और और मैं तो ये चौवन बरस हो गए लगातार मेकअप जो है मैं करता रहता हूँ रामलीला में। कस्ट्यूम भी हम लोग अपने हाथ से डिज़ाइन कर लेते हैं और ये धनुष बाण हैं, मुकुट हैं आदि इत्यादि हैं। हम कभी कोई चीज़ आज तक का एक रिकॉर्ड है हमने बाज़ार से नहीं ख़रीदा।
कुल मिलाकर मैं यही कहना चाहूँगा कि आप अभी भी अनवरत अभी सक्रिय हैं और भावी पीढ़ी को संदेश दे रहे हैं, तो युवा पीढ़ी का क्या रुझान है आपके पास?
युवा पीढ़ी में जैसा हम देखते हैं, दो तीन नए नए बच्चे जो होते हैं हर साल वो सामने दिखाई देते हैं। जो बच्चा यहाँ दिखाई देता है इस साल वो यहाँ नहीं दिखाई देगा। वो मालूम पड़ा कि वो राजपुरा के पुतले में निर्माण में लगा हुआ है, यहाँ कोई नया बच्चा सीख रहा है और वहाँ जानकारी मालूम करते हैं तो वो वो बच्चा जो वहाँ राजपुरे के पुतले में काम कर रहा था वो नंदा देवी के पुतले में काम करता। हम समझते हैं कि चलो थोड़ा सा एक जागृति इन बच्चों में है और एक सीखने की ललक है, वो यहाँ काम नहीं कर रहा है, अगर यहाँ निर्माण में यहाँ आर्ट में नहीं जुड़ा हुआ है तो वो दूसरी जगह जा कर के आर्ट में जुड़ गया है। ये हम इस चीज़ को देखा करते हैं। और रुचि रुझान पहले की अपेक्षा जैसे एक पुतला हम यहाँ पर निर्माण करते थे, या राम अब थोड़ी देर बाद ले लें हम, चाहे वो रामलीला हो चाहे पुतला निर्माण हो, रंगमंच से संबंधित, पहले एक पात्र राम का बनाने के लिए कम से कम चार आदमी हमारे पास हुआ करते थे, चार या पांच बच्चे हुआ करते थे, और हमें सिलेक्शन करना बड़ा मुश्किल हो जाता था कि किस बच्चे को लें। लेकिन आज वो स्थिति नहीं है। आज राम का पात्र ढूंढना पड़ता है, किसको बनाएं, इतना तो कमी आई ही है, ज़रूरी है। लेकिन उस समय शुरू शुरू में हम देखा करते थे कि एक की जगह में चार राम, एक लक्ष्मण की जगह में पांच लक्ष्मण, एक सीता की जगह में पांच पांच छः छः सीताएं, तो उनमें सिलेक्शन करना हमारे लिए एक समस्या बनता था।
मतलब इतनी शिद्दत से वो लोग इसमें जुड़े रहते थे कि हमारा सिलेक्शन हो जाए और हम इसके पात्र का अभिनय करें।
जुड़ते थे। जी हाँ।
हाँ। और अब मैं आपसे कुछ पंक्तियाँ सुनना चाहूँगा दर्शकों के लिए।
क्या पहचान प्रिया की होगी, नाम तो बड़ा लंबा चौड़ा है, उसकी दो छंद आपको सुनाता हूँ कि कहीं गैल पातल सखियों संग, कहीं गैल पातल सखियों संग घास काटने जाती होगी, और दराती छुड़का छुड़का अपने दुखड़े गाती होगी, पैर पसारे किसी सखी के सर में ठूंग लगाती होगी। आप बताओ क्या बतला दूं, क्या पहचान प्रिया की होगी। ये उस ग्रामीण महिला के लिए है जो तमाम अभावों से लड़ती हुई अपना, अपने दैनिक कार्यों को, दैनंदिन कार्यों को निभाती है। या उसके लिए हम ये कह लें कि गोबर माटी सने हुए पग, गोबर माटी सने हुए पग श्रमगंधा बिखराते होंगे, और भरी दोपहरी घाम चूटते घर वन एक लगाते होंगे, और अर्धरात्रि तक निपट पिटी सी सब जिंगास से खटती होगी, तब छिलका जला मरहम लीसे से अपने पैर टलाती होगी। अब आप बताओ क्या बतला दूं, क्या पहचान प्रिया की होगी।
बहुत खूब। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि कविता जहाँ ख़त्म नहीं होती और उसी तरह से इन ग्रामीण महिलाओं का श्रम भी कभी ख़त्म नहीं होगा, वो अनवरत चलती रहेगी और वो उस पीड़ा से कभी अवमुक्त नहीं हो पाएंगी, चाहे वो पहले रहा हो चाहे अब के दौर में रहा हो।
नहीं होगा, कभी खत्म नहीं होगा। जी।
तो जी रहा जग रहा यो दिन यो मास भेटने रहा, इन्हीं शुभकामना के साथ आपका बहुत बहुत धन्यवाद।